नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक पर। यहां पर सूर्य और शनि के बीच में बनने वाला है एक बहुत बड़ा योग, और ये योग का प्रभाव देश और दुनिया पर भी पड़ेगा, आप सभी के ऊपर भी पड़ेगा। क्या रहेगा इसका रिजल्ट, कितना खतरनाक रहेगा या कितना ज़्यादा भाग्यशाली रहेगा, कितना ज़्यादा पावरफुल रहेगा, कितना अच्छा रिजल्ट यहाँ पर निकल के आ सकता है, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप सभी को अच्छा लगेगा और आप सभी इस जानकारी को समझने की कोशिश भी करेंगे। देखिए, सूर्य और शनि दो बड़े प्लैनेट हैं और दो बड़े ग्रहों का जब इस तरह से योग बनता है तो उसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। वैसे ज्योतिष शास्त्रों में यहाँ पर सूर्य को पिता और शनि को सूर्य का पुत्र कहा गया है, और सूर्य और शनि के बीच में यहाँ पर एक बहुत बड़ा योग इस जुलाई के महीने में बनने जा रहा है। अभी थर्टीन्थ ऑफ जुलाई को यहाँ पर देखा जाए तो शनि जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे और शनि राशि परिवर्तन करके यहाँ पर मकर राशि में ट्रांजिट करेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो सूर्य जो है वो भी राशि परिवर्तन करेंगे और सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे 16 जुलाई को, एंड 16 जुलाई को राशि परिवर्तन करके सूर्यदेव यहाँ पर मिथुन राशि से निकल के कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। जब सूर्यदेव कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे और शनिदेव यहाँ पर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, उस समय पर आने वाले 30 दिनों के लिए मंगल यहाँ पर सूर्य और शनि के बीच में समसप्तक योग यहाँ पर बनेगा। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ा योग होगा, सूर्य और शनि का समसप्तक योग। और इसी योग के समय आप देखिए कितना अद्भुत यहाँ पर योग देखने को मिल रहा है, जहां पर मंगल, सूर्य और शनि के बीच में ट्रायंगल बन रहा है और इस ट्रायंगल पर राहु अपना प्रकोप देने वाला है, राहु अपना प्रभाव दिखाने वाला है। बहुत ही ज्यादा बड़ी कैलकुलेशन यहां पर देखने को मिल रही है, बहुत ही ज्यादा अद्भुत रिजल्ट यहां पर देखने को मिल रहे हैं। देखिए, मंगल और शनि यहां पर जब इस तरह की कैलकुलेशन में आकर के बैठ जाएं, जहां पर सूर्य शनि पर सीधी दृष्टि दे रहा हो और मंगल सूर्य के ऊपर दृष्टि दे रहा हो, जी हां, क्योंकि यहां पर मंगल की सूर्य के ऊपर दृष्टि है, सूर्य की शनि के ऊपर दृष्टि है, बट शनि की मंगल के ऊपर दृष्टि नहीं है। शनि की भी सीधी सीधी दृष्टि जो है वो सूर्य के ऊपर जा रही है। इस वजह से ये योग और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। शनि जो है वो मंगल के नक्षत्र में है, विराजमान है यहाँ पर और बहुत बड़ा रोल प्ले यहाँ पर करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस समसप्तक योग की वजह से देश और दुनिया में बहुत बड़े बदलाव, बहुत बड़े परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। देखिए, यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो समय रहेगा ये स्पेस के लिए, स्पेस और यूनिवर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस समय में कोई बड़ी खोज यहाँ पर की जा सकती है, कोई बड़ी चीज़ों को बाहर निकाला जा सकता है, इसके बारे में यहाँ पर बिल्कुल कह सकते हैं। साथ ही साथ ये समय जो है ये मॉनसून के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। जी हाँ, क्योंकि मॉनसून में एक तरह से आग लग सकती है, मतलब मॉनसून ज़्यादा भड़क सकता है, इसके चांसेस यहाँ पर ज़रूर बनते हैं। ऐसा कहते हैं कि जब जब, क्योंकि देखिए क्या हो जाएगा, अभी देव शनि एकादशी भी आ रही है, देव सोने वाले हैं, और उसके बाद जब इस तरह का योग बनता है यहाँ पर, तो पॉजिटिविटी जो होती है नेचर में थोड़ी सी डाउन हो जाती है और नेगेटिविटी थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है। उस नकारात्मक नेगेटिविटी एनर्जी में, उस नकारात्मक ऊर्जा में जब इस तरह का योग ग्रहों का बन जाए तो वहां पर आप कह सकते हैं कि स्ट्रगल ज़्यादा है, परेशानियां काफ़ी ज़्यादा हैं और बड़े बदलाव यहां पर आने के चांसेस बिल्कुल बनते हुए दिखाई देते हैं। यहीं पर अगर हम थोड़ा सा और गौर करें तो सूर्य के ऊपर गुरु की दृष्टि भी जा रही है, देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल पे उतार चढ़ाव देने वाली है और बहुत बड़े परिणाम यहाँ पर दिखाने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो बुध आएगा सूर्य के साथ और सूर्य बुध का बुधादित्य योग भी बनेगा और बुध की और सूर्य की दृष्टि सीधी सीधी शनि पर पड़ेगी। ये एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल संयोग बनता है। कहा जाता है कि ऐसे संयोग में अगर किसी का जन्म हो जाए तो उसकी कुंडली काफ़ी ज़्यादा प्रभावी होती है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है और बहुत बड़े योग यहाँ पर देखने को मिलते हैं। देखिए यहाँ पर देखा जाए तो ये जो SamsaptakYog यह रहेगा, इस योग का सबसे बड़ा प्रभाव जो रहेगा वो शेयर मार्केट के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर तो पड़ने ही वाला है। जी हाँ, मार्केट में काफ़ी ज़्यादा उछाल यहाँ पर देखने को मिलेगा या उठा पटक यहाँ पर मार्केट में ज़रूर देखने को मिलेगा, इसके चांसेस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो समय रहेगा, इस समय में शनि यहाँ पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देने वाले हैं, क्योंकि देखिए शनि वक्री हैं और स्वग्रही वक्री केंद्र में बैठ के एक बड़ा शश योग का निर्माण होता है यहाँ पर, और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल योग है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखा जाए तो मंगल रोचक योग क्या यहाँ पर निर्माण कर रहे हैं, शनि शश योग का निर्माण कर रहे हैं, पंच महापुरुष के दो योग काल पुरुष की कुंडली में दिखाई देते हैं और ये योग कहीं ना कहीं अनचाहे बदलाव, अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट को यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हुए नजर आते हैं। मतलब कि सोच के विपरीत रिजल्ट आ सकते हैं, ऐसा हो गया सोचा भी नहीं था, कुछ इस तरह के रिएक्शंस यहाँ पर निकल सकते हैं। इस तरह का ये योग यहाँ पर बन रहा है और ये जो योग है ये डेफिनेटली यहाँ पर सूर्य शनि का जो योग बनेगा ये देश और दुनिया में अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट को लाने की कोशिश करेगा। इस अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट में विस्फोटक एक्टिविटीज थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, मतलब कि कुछ आतंकवादी घटनाएं हो सकती हैं, कुछ दुर्घटनाएं हो सकती हैं, कुछ परेशानियां हो सकती हैं। डेफिनेटली भूकंप के झटके यहाँ पर महसूस हो सकते हैं और साथ ही साथ कुछ हिंसात्मक घटनाएं यहाँ पर डेफिनेटली घट सकती है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं।
साथ ही साथ देखा जाए यहाँ पर तो ये जो योग रहेगा ये शारीरिक और मानसिक तरह से भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशान करता हुआ रहेगा। मैं बार बार सभी से कह रहा हूँ कि ये समय सेहत को ध्यान देने वाला समय है। हम 15 जुलाई क्रॉस कर रहे हैं, समझने की कोशिश करिए। देखिए कितना अद्भुत योग यहाँ पर बना है और कित क्या टाइमिंग है इसकी। मैं अपने वीडियोस में पहले भी बता चुका हूं कि after the fifteenth of July 2022 the time is a bit negative time और वहां पर समय में काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन रहेगा। अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर का महीना देश और दुनिया में कई सारे देशों के लिए अनस्टेबिलिटी लेकर के आने वाला है और उसी समय पर शुरुआत में ही इस तरह का योग बन जाना ये बिल्कुल इंडिकेट करता है कि प्लैनेट अपने लेवल पे तैयार हो चुके हैं और प्लैनेट अब कुछ बड़ा यहाँ पर करने का प्लान कर रहे हैं। अच्छे ग्रह और खराब ग्रह दोनों ही अपनी जगह पर बैलेंस्ड हैं। और देखिए जहां पर अगर आप कहते हैं कि मंगल अच्छा बैठा हुआ है, शनि अच्छा बैठा, सॉरी यहाँ पर मंगल अच्छा बैठा हुआ है, शनि स्वराशि बैठा हुआ है, सूर्य केंद्र में बैठा हुआ है, इस तरह से जब आप स्टेटमेंट देंगे तो वहां पर आपको ये पता होना चाहिए कि छोटे-छोटे ग्रह काफ़ी बार बहुत बड़ा रोल प्ले कर लेते हैं और छोटे-छोटे ग्रहों की वजह से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर अप डाउन दे देती हैं। इस पूरे स्ट्रक्चर में राहु और केतु बहुत बड़ा रोल प्ले यहां पर करने वाले हैं। बहुत साइलेंटली और बहुत स्मार्टली राहु और केतु अपना काम करेंगे और राहु और केतु की वजह से ही यहां पर परेशानियां देखने को मिलेगी, कर्म के फल यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और अगर आपने खराब कर्म किया है तो डेफिनेटली खराब रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपने अच्छा कर्म किया है तो डेफिनेटली यहाँ पर अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। ज़्यादा दिक्कत, ज़्यादा परेशानियाँ यहाँ पर नहीं आएंगी। ये जो समय बनेगा ये समय थोड़ा सा अनस्टेबिलिटी लेकर के आएगा, थोड़ा सा एक तरह से इमोशनली ब्रेकडाउन लेकर के आएगा, इस तरह का ध्यान रखिएगा। Personal life and professional life में थोड़ा सा बैलेंस बना के चलना होगा आप सभी को, इस बात का आपको ध्यान रखना है ताकि कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको ना महसूस हो और ये समय भी आपका आराम से निकल जाए। 30 days, it's a very very important time for India and for the world and for us also, इस बात का ध्यान रखिएगा। 30 दिनों का समय भारत के लिए, दुनिया के लिए और हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए आप सभी को किसी भी तरह से परेशान नहीं होना है, पैनिक नहीं होना है, अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करनी है, तो ये समय भी आपका आराम से निकल जाएगा। इसके बारे में हम आने वाली वीडियोस में और भी चर्चा करेंगे और भी डिटेल से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि क्या-क्या चीज़ें घट सकती हैं और किस तरह के हादसे, किस तरह की गतिविधियां यहाँ पर देश और दुनिया में हो सकती हैं। और आने वाले संडे के जो लाइव सेशन रहेंगे उसमें भी हम काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं और उम्मीद करूंगा कि आप सभी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और ये जो जानकारी मैंने दी है ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल रहेगी। उम्मीद करता हूं कि आप इसी तरह से सपोर्ट करते रहेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करेंगे। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।